नमस्कार, SPN9NEWS आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। मध्य प्रदेश से भी अब राज्यसभा सांसद के लिए तमाम राजनीतिक दल अपने अपने नेताओं को चुनने में जुट गए हैं। इस बीच कांग्रेस ने यहां एक ऐसे चेहरे को चुना है जिसका नाम जैसे ही सामने आया उसने वाकई में हर किसी को चौंका दिया और सबसे ज्यादा तो बीजेपी नेता और केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री jyotiraditya scindia को चौंकाया है। दरअसल मध्य प्रदेश के जिस तरह से यहां अब राज्यसभा सांसद के तौर पर चुनाव एमपी से भी शुरू हो गया है, ऐसे में कांग्रेस ने एमपी से अशोक सिंह नाम के अपने उस नेता को चुना है जो यहां पीढ़ियों से सिंधिया परिवार का धुर विरोधी या कहें कि कट्टर विरोधी माना जाता है। ऐसे में यहां बड़ी चुनौती jyotiraditya scindia को देने के लिए कांग्रेस का ये कदम माना जा रहा है। बता दें कि jyotiraditya scindia ने जिस तरीके से 2020 में कांग्रेस पार्टी से बगावत करते हुए 22 विधायकों को अपने साथ लेकर पार्टी का दामन छोड़कर यहां भारतीय जनता पार्टी का हाथ थाम लिया था, उस वक्त सूबे में कमलनाथ की सरकार गिर गई थी। 2018 के एमपी विधानसभा चुनावों में 114 सीटें जीतकर कांग्रेस भले ही बहुमत का आंकड़ा जो 116 का था उसे पार न कर पाई हो, लेकिन उस वक्त कमलनाथ और दिग्गज नेता कहें दिग्गी या दिग्विजय सिंह ने कई निर्दलीय विधायकों को अपने पक्ष में कर कर कांग्रेस की ओर से यहां सरकार बना दी थी और बहुमत का आंकड़ा भी पार कर दिया था। लेकिन उस वक्त कहीं ना कहीं jyotiraditya scindia ये कयास लगाए बैठे थे कि पार्टी उन्हें मुख्यमंत्री बनाएगी, मुख्यमंत्री की कुर्सी उन्हें सौंप देगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और पार्टी ने कमलनाथ को मुख्यमंत्री के तौर पर चुना। और ये बात jyotiraditya scindia को इतनी नागवार गुजरी कि डेढ़ साल बाद तक भी वे इस बात को अपने मन से नहीं निकाल पाए। और फिर डेढ़ साल बाद यानी सरकार बनने की डेढ़ साल बाद scindia ने कांग्रेस का साथ छोड़ते हुए बीजेपी का दामन थाम लिया था और वो भी 22 विधायकों के साथ, जिससे कांग्रेस उस वक्त एमपी विधानसभा में अल्पमत में आ गई और बहुमत बीजेपी को मिल गया, जिससे वो सरकार बनाने में कामयाब रही। लेकिन उस वक्त scindia जब बीजेपी में आए तो कयास ये थे कि scindia को बीजेपी मुख्यमंत्री बना सकती है, लेकिन उस वक्त वैसा भी नहीं हुआ और बीजेपी ने अपने पुराने चेहरे और उस वक्त तक 3 बार सूबे के मुख्यमंत्री रह चुके शिवराज सिंह चौहान को भी मुख्यमंत्री बनाया। इसके बाद बीते साल 2023 में एमपी में फिर से विधानसभा चुनाव होते हैं और उस वक्त माना जाता है कि शिवराज सिंह चौहान को अगर पार्टी पीछे करती है तो scindia को शायद मुख्यमंत्री बना दे, लेकिन उस वक्त भी ऐसा नहीं होता और बीजेपी मोहन सिंह यादव के रूप में नया मुख्यमंत्री सूबे को सौंप दी है। लेकिन इस सब के बीच एमपी विधानसभा चुनावों में भारतीय जनता पार्टी के द्वारा jyotiraditya scindia को ग्वालियर चंबल संभाग की 34 विधानसभा सीटों की जिम्मेदारी दी जाती है और वहां बीजेपी के कमल को गहराई तक गाड़ने में कहीं ना कहीं jyotiraditya scindia कामयाब भी होते दिखाई देते हैं।
लेकिन अब जिस तरीके से राज्यसभा सांसद के तौर पर कांग्रेस और बीजेपी ने भी अपने प्रत्याशी चुने हैं, ऐसे में jyotiraditya scindia को भारतीय जनता पार्टी ने राज्यसभा भेजने का भी अपना कदम आगे नहीं बढ़ाया है। अब माना जा रहा है कि scindia को कांग्रेस के खिलाफ बीजेपी लोकसभा चुनावों में मैदान से उतार सकती है और उन्हें शिवपुरी, ग्वालियर या गुना लोकसभा सीट से चुनावी ताल ठुकवा सकती है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे SPN9news।